दोस्तों मेरे पास एक फ़ोन है, यहाँ पे देखो, ये शायद ओप्पो या तो वीवो का फ़ोन हो सकता है। इसका मॉडल मुझे एग्जैक्टली मालूम नहीं है कौन सा मॉडल है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम देख लो क्या है। यहाँ पे देखो डीसी पावर सप्लाई लगाने से ऑटोमेटिक हाई एम्पियर ले रहा है, ऑटोमेटिक हाई एम्पियर ले रहा है। तो इसका मतलब तो आपको मालूम ही होगा short है, इसके वजह से हाई एम्पियर ले रहा है। तो ये short को रिमूव करने का आसान तरीका क्या है? और यहाँ पे देखो बैटरी कनेक्टर में देखते हैं कितना short है, क्या फुल्ली short है क्या Half short है। यहाँ पे देखो कभी कभी ऐसा भी होता है Half short होता है, कभी कभी Full short होता है। तो इसमें देखते हैं क्या short है। यहाँ पे देखो थ्री एट्टी इस तरह रीडिंग आ रहा है, यहाँ पे Half short है, Full short नहीं है। Full short अगर होता तो मीटर में ट्रिपल जीरो होना चाहिए था, ठीक है। तो इसका मतलब आपका ये पावर आईसी का आसपास में कहीं पे short हो सकता है। यहाँ पे देखो, हाँ यहाँ पे Full short है, या दूसरा और कोई। तो ये मालूम करने के लिए आपका पास में सिर्फ एक डीसी पावर सप्लाई होना चाहिए और एक रोजिन होना चाहिए, अदर्स कुछ भी नहीं चाहिए short मोबाइल को रिपेयर करने के लिए। तो यहाँ पे देखो ये पावर आईसी के ऊपर में देखो थ्री कैपेसिटर देख रहे हैं, पांच कैपेसिटर देख रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पे हर एक कैपेसिटर short दिखेगा आपको, हर एक कैपेसिटर। तो इसके मतलब ये तो नहीं है कि पाँच का पाँच कैपेसिटर ख़राब है। यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है, यहाँ पे एक कैपेसिटर ख़राब हो सकता है या तो दूसरा और कोई। एग्जैक्टली कहाँ पे short है ये मालूम करने के लिए आपको रोजिन यूज़ करना चाहिए। और रोजिन यूज़ करने के बाद अगर आपका फ़ोन में ऐसा होता है कि आपने डीसी पावर सप्लाई लगाया, वहाँ पे हाई एम्पियर बन रहा है, तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली ऐसे ही हिट करेगा। अगर कुछ भी एम्पियर नहीं बन रहा है तो आपको फिर ढूंढना पड़ेगा पावर आईसी का आसपास में कहाँ पे short है नहीं है, फिर वहाँ पे आपको डीसी पावर सप्लाई यूज़ करना पड़ेगा। तो इस फ़ोन में ऑटोमेटिकली हाई एम्पियर बन रहा है तो ये हिट होगा ही होगा, कहीं ना कहीं पे हिट होगा, ठीक है। तो इसमें हम लोग नॉर्मली रोजिन का धुआँ लगा के देखेंगे कहाँ पे हिट कर रहा है। जो जो एरिया ओपन है इसी में देखते हैं। ये ये एरिया जो ओपन है ये किसी ने पहले देखा था, इसके वजह से ये ओपन है, ठीक है। यहाँ पे देखो जो ओपन एरिया में कहीं पे भी हिट नहीं हो रहा है, कहीं पे भी हिट नहीं हो रहा है। ये हिट कर रहा है यहाँ पे, इस पॉइंट पर हिट कर रहा है जहाँ पे सीपीयू है।
ठीक है, यहाँ पे हिट कर रहा है। और सीपीयू का टीना निकलने से पहले दूसरा साइड में यहाँ पे रहता है वाईफाई ब्लूटूथ आईसी, जो इसमें भी अच्छे से देखना है कि यहाँ पे कुछ फॉल्ट तो नहीं है। तो ये एरिया जो है बिल्कुल सही है, यहाँ पे कुछ दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपका जो डाउट है सबसे पहले ये डाउट क्लियर करो, ठीक है। तो अभी ये जो सीपीयू का जो सॉल्ट है इसको निकलते हैं। ये सॉल्ट काटर से अगर आप निकलते हैं तो ज़्यादा हड़बड़ी नहीं करना चाहिए आपको, धीरे धीरे करके निकालो, ठीक है। बहुत सारे भाई ऐसा भी करते हैं, ये निकलने का टाइम है बहुत सारे ट्रैक वगैरह निकल जाता है, बाद में सेट आपका ऑन ही नहीं होता है। ये सोल्ट ओपन करने का टाइम में आपका ग्राउंड थोड़ा बहुत निकलेगा ही निकलेगा, किसी किसी फ़ोन में नहीं निकलता है लेकिन किसी किसी फ़ोन में निकलता है। तो ये ग्राउंड निकलने से कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये है सीपीयू का एरिया, तो इसमें अभी अच्छा से रोजिन का धुआँ फैलाएंगे इस तरह से। आप लोग किसी भी मोबाइल में अगर ऑटो एम्पियर बन रहा है डीसी में तो फिर आप इस तरह से चेक कर सकते हो। मदरबोर्ड में देखो कहाँ पे हिट कर रहा है, अगर ऑटो एम्पियर बनता है तो आपका मदरबोर्ड हिट करेगा हंड्रेड परसेंट कहीं ना कहीं पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डीसी पावर सप्लाई मैंने लगाया, अब देखते हैं यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे एक छोटा सा कैपेसिटर है एमएमसी के ऊपर में यहाँ पे, ठीक है। ये कैपेसिटर शॉर्ट था तो इसलिए ये ऑटो एम्पियर बन रहा था, तो हमने इसको रिमूव कर दिया। अब देखते हैं कि अभी भी शॉर्ट है कि नहीं। पहले क्या हो रहा था, बैटरी कनेक्टर पर Half short इस तरह शो कर रहा था, है ना, आपने भी देखा होगा। यहाँ पे देखो अभी देखो बिल्कुल भी ओके हो गया, ठीक है, अभी थोड़ा सा भी शॉर्ट नहीं है। और इस फ़ोन का जो पावर की का जो लाइन है, पावर जो पावर की है, ये बिल्कुल ख़राब है, शायद पावर की से ऑन ना हो जाए। एक बार ट्राई करते देखते हैं, अगर ऑन नहीं होते तो चार्जिंग लगा के चेक करेंगे, ठीक है ना। इसके पावर की को चेंज करना पड़ेगा, वो हम बाद में कर लेंगे, कुछ दिक्कत नहीं। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगे हैं, अगर अच्छा लगे है तो प्लीज़ कमेंट करके बोलिएगा, बुरा लगे जो भी लगे कमेंट करके बोलिएगा। अगर मेरा चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। यहाँ पे देखो ये पावर की बिल्कुल ख़राब हो चुका है, ये पावर की दबाने से ऑन नहीं हो रहा है। अभी चार्जर लगा के देखते हैं, ठीक है।
दोस्तों अगर आप लोग फेसबुक पर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल भी है Big Mobile Repair नाम से, प्लीज़ उसमें आइए जुड़िए। उसमें लगभग एक लाख सोलह हज़ार पंद्रह हज़ार इस तरह कुछ सब्सक्राइबर है। यहाँ पे देखो दोस्तों चार्जिंग लोगो आ गया है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। Thank you so much.